आपका भविष्य और भी उज्जवल है। आप मेरे उत्तर को देखिएगा, मैं कह रहा हूँ उज्जवल है और और उज्जवल है। ठीक है, जब आप मार्क्स कम ला रहे हैं तो ज़्यादा उज्जवल बता रहा हूँ मैं आपको।
जी सर।
सर आज के वीडियो क्लास में आप बताना क्या चाहते हैं? तो आज के वीडियो क्लास में बता देना चाहता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट लोग ऐसे सोच रहे हैं कि सीबीएसई जो है ग्रेस मार्क्स देने वाला है। तो आपको फिर बता देते हैं, ग्रेस मार्क ग्रेस मार्क्स जो है सीबीएसई की तरफ से मिलता है, पक्का मिलता है, लेकिन किस स्टूडेंट को मिलेगा आपको बता दे रहे हैं। कभी भी जो है यूट्यूब में अगर जो टीचर बोल रहे हैं या जो मान लीजिए यूट्यूबर बोल रहे हैं कि सीबीएसई के स्टूडेंट लोग को मान लीजिए ग्रेस मार्क्स मिलेगा, तो ग्रेस मार्क्स मिलता है एक से पाँच नंबर तक माय डियर स्टूडेंट। अगर कोई स्टूडेंट का मान लीजिए एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से अगर कम है, ठीक है, फेल हो रहे हैं, तो उनको ग्रेस मार्क्स देकर उनको पास करवा दिया जाएगा। लेकिन आपको फिर बता दे रहे हैं, अपने सीनियर जो है भैया, अपने सीनियर जो है सीनियर स्टूडेंट से आप पूछ लीजिए, पिछला साल जो है एक दो नंबर से वो फेल भी हुए हैं। रीज़न, रीज़न सुन लीजिए, सीबीएसई ग्रेस मार्क्स तब कब देता है? सीबीएसई ग्रेस मार्क्स आपका दो है उस वक्त देता है जब आपका क्वेश्चन पेपर मॉडरेट पॉलिसी के अंदर हो। अब आप बोलिएगा मॉडरेट पॉलिसी क्या होता है, तो मॉडरेट पॉलिसी तब उस वक्त अप्लाई होता है जब मान लीजिए सीबीएसई का कोई ऐसा क्वेश्चन पेपर, कोई ऐसा सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर मान लीजिए नॉर्मल लेवल से थोड़ा सा हाई लेवल का क्वेश्चन पेपर सेट किया हो, ठीक है। जैसे कि इस बार CBSE Board का माय डियर स्टूडेंट केमिस्ट्री का देखिएगा, क्लास ट्वेल्व का केमिस्ट्री का पेपर बहुत टफ आया था, तो यहाँ पर जो है मॉडरेट पॉलिसी अप्लाई होगा। क्यों अप्लाई होगा? क्योंकि यहाँ पर मॉडरेट पॉलिसी मतलब होता क्या है, मतलब आपका जो है नॉर्मल क्वेश्चन पेपर, जो नॉर्मल क्वेश्चन आना चाहिए पेपर में, तो थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस कुछ एक दो क्वेश्चन आपका जो है वहाँ फेंक दिया है, या ऐसा हो सकता है माय डियर स्टूडेंट उसमें से कोई ना एक दो क्वेश्चन ऐसा आएगा जिसका जो है प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। तीसरा नंबर, कुछ क्वेश्चन ऐसे आए हैं जो आपका जो है लेवल से हाई है। सपोज मान लीजिए आप क्लास ट्वेल्व के हैं, क्लास टेन के हैं और आपका जो है लेवल यहाँ है, लेकिन आपका क्वेश्चन पेपर जो सेट किया गया है यहाँ सेट किया गया है, तो याद रखिएगा यहाँ पर मॉडरेट पॉलिसी सीबीएसई की तरफ से अप्लाई होता है और उन सारे स्टूडेंट्स को ग्रेस मार्क्स प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब बहुत इजी तरीका से चेक किया जाता है कुछ आंसर शीट को। तो मेरा ये वीडियो यहीं पर फिनिश होता है माय डियर स्टूडेंट। आप लोग बेफिक्र रहिए। क्लास ट्वेल्व का केमिस्ट्री का पेपर जो है इस बार बड़ा टफ आया था, यहाँ मॉडरेट पॉलिसी अप्लाई होगा। बाकी सारे सब्जेक्ट में my dear students ten twelve के एग्जाम में मॉडरेट पॉलिसी अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि अगर पेपर नॉर्मल आ रहा है तो मॉडरेट पॉलिसी नहीं होगा। और याद रखिएगा हर सीबीएसई के स्टूडेंट को ग्रेस मार्क्स आपका जो है एक से पाँच मार्क्स तक ही मिलता है। अगर कोई स्टूडेंट दो मार्क्स के लिए फेल है, तीन मार्क्स के लिए फेल है, तो उनका जो है पेपर भी बहुत टफ था, ठीक है, एक दो क्वेश्चन रॉन्ग प्रिंटिंग हुआ था, तो वहाँ आपको ग्रेस मार्क्स मिलेगा। बाकी अन्यथा एकदम नहीं मिलने वाला है माय डियर स्टूडेंट्स। आप जितना लिख के आ रहे हैं एग्जैक्ट आपको उतना ही नंबर मिलेगा। लेकिन फिर भी आप लोग के लिए एक खुशखबरी है, अगर आप किसी सब्जेक्ट का आंसर मान लीजिए, किसी को सॉरी किसी क्वेश्चन का आंसर मान लीजिए पूरा कंप्लीट ना करके ऊपर का दो लाइन आप अच्छा से लिख के आए हैं, तो आपको वहाँ पर मार्जिन मार्क्स मिलता है माय डियर स्टूडेंट, ठीक है। तो ये चीज़ समझ के रखिएगा। मेरा अगर वीडियो में आपको कुछ भी तनिक भी कुछ नॉलेज मिला होगा, इंपॉर्टेंट नॉलेज मिला होगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं सीबीएसई से रिलेटेड बहुत सारा अपडेट नॉलेज मैं लेकर आते रहता हूँ। मैं खिदिरपुर कोलकाता में क्लास करवाता हूँ आपका इंग्लिश एंड आर्ट्स ग्रुप।